तो हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि inshare हो गया या शेयरइट हो गया या जेंडर हो गया, मतलब कोई सा भी ऐसे फाइल ट्रांसफ़र मतलब एप्लीकेशन हो गया जिससे हम मतलब एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में कोई फाइल फोल्डर वगैरह मतलब जो है ट्रांसफ़र करते हैं, जैसे कि एप्लीकेशन हो गया या कोई मूवी हो गया या कोई इमेज हो गया या कोई सॉन्ग हो गया। तो यहाँ पे बहुत लोगों का कहना है कि जब भी हम मतलब इन सभी एप्लीकेशन को इस्तेमाल करके एक मोबाइल फ़ोन से दूसरे मोबाइल फ़ोन में अगर कोई फाइल या कुछ भी फोल्डर लेते हैं तो सारा का सारा फाइल और जितना भी फोल्डर होता है हमारे मोबाइल के फ़ोन मेमोरी में आता है, मतलब जो हमारा मोबाइल फ़ोन का इंटरनल मेमोरी होता है उसमें आता है। तो हम अगर उसको sd card में करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं? तो यहाँ पे बहुत लोग इसके बारे में पता है, लेकिन बहुत ऐसे लोग हैं जिसको इसके बारे में पता नहीं है और इंटरनेट पे काफ़ी सारा मतलब जो है वीडियो देखते हैं जिससे मतलब उसका प्रॉब्लम जो है सॉल्व नहीं होता है। अगर आप भी कुछ ऐसे वीडियो के तलाश में हैं तो वीडियो आपके लिए आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं और बहुत ही आसानी से मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप मतलब जो है किसी भी फाइल या फोल्डर को जो है एक मोबाइल फ़ोन से दूसरे मोबाइल फ़ोन में लेते हैं तो मतलब किसी चीज़ को इस्तेमाल करके, जैसे कि सेरेट हो गया, एक जेंडर हो गया या inshare हो गया, तो उन सारा का सारा फाइल और फोल्डर को जो है आप sd card में मंगा सकते हैं। जी हाँ, वहाँ पे एक सेटिंग होता है जिसको आपको करना होता है और सेटिंग करने के बाद जो है जो भी फाइल और फोल्डर आप लेंगे उसके बाद जो है सेटिंग करने के बाद तो सारा का सारा फाइल और फोल्डर जो है आपका sd card में आएगा। तो यहाँ पे इस वीडियो में आपको जो है inshare का एग्जांपल देने वाला हूँ, क्योंकि मेरे फ़ोन में अभी जो है inshare अवेलेबल है। तो यहाँ पे मतलब जो है जो भी एप्लीकेशन, जितना भी एप्लीकेशन है सारा का सारा मतलब जो है सारा वो फीचर्स रहता है, लेकिन तो उसका जो सेटिंग वगैरह है वो थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है। तो यहाँ पे मैं आपको inshare के बारे में बताने वाला हूँ। तो अगर आप सब जानना है तो वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखना होगा। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होना है, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलो दोस्तों आज के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन में inshare एप्लीकेशन को ओपन करना है। तो जैसे आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे मतलब जो है आपको कुछ एडवर्टाइजिंग वगैरह जो शो करेगा तो उसको काट देना है। काटने के बाद जो है अगर आपका ये समस्या है कि आप कुछ भी inshare से लेते हैं, किसी मोबाइल से लेते हैं, तो सारा का सारा जो है फाइल या फोल्डर जो है फ़ोन मेमोरी में जाता है। तो यहाँ पे मतलब जो है आपको करना क्या है, सिंपली यहाँ पे आना है, मतलब inshare एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको जो है लेफ्ट साइड में थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे थ्री लाइन है, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको जो है सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलता है सेव लोकेशन का। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं सेव लोकेशन का एक ऑप्शन है। तो यहाँ पे फिलहाल अभी जो है जो भी हम फाइल या फोल्डर जो है किसी मोबाइल से inshare को इस्तेमाल करके अपने मोबाइल फ़ोन में लेंगे तो सारा का सारा हमारा फ़ोन का इंटरनल मेमोरी में आएगा। तो यहाँ पे अगर हम चाहें तो सेटिंग करके जो है वो सारा फाइल या फोल्डर को जो है sd card में मंगा सकते हैं। तो उसके लिए अब करना क्या है, तो उसके लिए यहाँ पे मतलब जो है सेव लोकेशन के सामने में आपको एक सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा।
तो सिंपली आपको जैसे सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इंटरनल मेमोरी यहाँ पे मतलब जो है इसमें जो भी कुछ आएगा तो इसमें आएगा। तो यहाँ पे अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो सिंपली आपको जो है यहाँ पे sd card पे क्लिक कर देना है। जैसे आप sd card पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए sd card में हो गया है। तो आपको फिर से चेक करने के लिए फिर से आपको सेटिंग में क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये sd card जो है सेलेक्ट हो चुका है। तो इस तरह मतलब जो है बहुत ही आसानी से आप inshare को सेटिंग को चेंज करके जो भी फाइल या फोल्डर जो है आपका इंटरनल मेमोरी में आता था, फोन मेमोरी में आता था, उसको आप जो है sd card में मंगा सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ सेटिंग है जो कि आपको करना होता है, जो कि नॉर्मल सा सेटिंग है। आई होप कि आप सीख गए होंगे कि inshare से कोई भी फाइल या फोल्डर जो है अपने मोबाइल फोन में हम लेते हैं तो उसको जो है sd card में कैसे ला सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, दोस्तों शेयर करें। आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो कौन उसे आप पूछ सकते हैं। और इस तरह इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो थैंक यू सर, फिर मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।